मध्यप्रदेश, राजस्थान, छत्तीसगढ़, तेलंगाना में चुनावी नतीजों का काउंटडाउन शुरू हो गया है। मतगणना शुरू होने में अब बस कुछ ही घंटे बाकी हैं। एग्जिट पोल के मुताबिक मध्यप्रदेश और छत्तीसगढ़ में बीजेपी और कांग्रेस के बीच कांटे की टक्कर है। कांग्रेस लगातार सरकार बनाने के दावे कर रही है। वहीं बीजेपी का कहना है कि सरकार फिर उन्हीं की बनेगी। राजस्थान में इस बार कांग्रेस और बीजेपी के बीच कड़ा मुकाबला देखने को मिला। हालांकि ज्यादातर एग्जिट पोल बीजेपी का पलड़ा भारी बता रहे हैं। तेलंगाना में बीआरएस नेता और सीएम केसीआर हैट्रिक लगाने की उम्मीद कर रहे हैं, लेकिन एग्जिट पोल हवा कांग्रेस की तरफ बता रहे हैं। एनडीटीवी पोल ऑफ पोल्स के मुताबिक राजस्थान में 104 के साथ बीजेपी को बहुमत मिलता दिख रहा है। कांग्रेस को पिचासी सीटों से संतोष करना होगा। मध्यप्रदेश में 124 के साथ बीजेपी को बहुमत मिलता दिख रहा है, जबकि कांग्रेस को 102 सीटें एग्जिट पोल बता रहे हैं। छत्तीसगढ़ में उनचास के साथ कांग्रेस को बहुमत मिल रहा है। यह बहुमत के आंकड़े से तीन सीट ज्यादा है, जबकि बीजेपी को अड़तीस सीटें मिलती दिख रही हैं। तेलंगाना में बासठ के साथ कांग्रेस को बहुमत मिल रहा है, जबकि बीआरएस को चवालीस सीटों से संतोष करना पड़ सकता है। एग्जिट पोल कम से कम यही बता रहे हैं। तो उधर मिजोरम में एनएफ एमएनएफ को चौदह, जेडपीएम को सत्रह और कांग्रेस को सात सीटें मिलती दिखाई दे रही हैं।
कल तक रुक जाओ, कल से ईवीएम पे सवाल खड़े होंगे। अभी एग्जैक्ट पोल पे सवाल है। ये कांग्रेस पार्टी है, जब हारती है तो किसी पे भी न्यायालय पे सवाल खड़े कर देती है, ये सेना पे सवाल खड़े कर देती है, ये वैक्सीन पे सवाल खड़े कर देती है, ये एग्जैक्ट पोल पे सवाल खड़े कर देती है, कल ईवीएम पे उठेगा।
जनता बदलाव चाहती है और जनता कांग्रेस के पक्ष में वोट करेगी और मुझे पूरा भरोसा है कि मध्यप्रदेश की जनता अपना प्यार और आशीर्वाद कमलनाथ जी को और कांग्रेस पार्टी को जरूर देगी।
भैया एक आखिरी सवाल, कितनी सीटों को लेकर के आशान्वित हैं?
ये कल पता लग जाएगा, लेकिन पूर्ण बहुमत की सरकार हमारे बनने जा रही है।
के नतीजों को लेकर
सुपर कॉन्फिडेंट।
सर, कल नतीजे आने वाले, आप क्या कहना चाहेंगे सर?
बताया ना, सुपर कॉन्फिडेंट।
Thank you sir.
कोई प्लान बी की जरूरत नहीं है, कंफर्टेबल मेजोरिटी आएगी। काम किया है, लोगों ने साथ दिया है, जीतेंगे।
और राजस्थान में कैसी हलचल है, जयपुर से हमारे वरिष्ठ सहयोगी Harsha Kumari Singh बता रही हैं।
जी देखिए, यहाँ पर अब कल चुनाव के जो नतीजे हैं वो आने वाले हैं और यहाँ पर एक अहम बैठक हो रही है बीजेपी ऑफिस में। गजेंद्र सिंह शेखावत यहाँ पर पहुंचे हैं। आपको मालूम है कि पूरी तरह से एक तरह से जो चुनावी कमान है उन्होंने संभाल रखी थी सीपी जोशी के साथ, और चंद्रशेखर जी जो यहाँ पर हैं वो भी हैं, नारायण पंचारिया, जो चुनाव प्रबंधन की जो समिति है वो लोग सब यहाँ पर मीटिंग कर रहे हैं। अब क्या अहम है इस मीटिंग के बारे में, क्योंकि आ, कल जो भी नतीजा आएगा, यहाँ पर उन्होंने ये अनाउंसमेंट करके गए हैं या कह के गए हैं कि भाई बीजेपी का प्रचंड बहुमत आने वाला है, लेकिन फिर भी हर जो राजनीतिक पार्टी होती है वो हर इवेंचुअलिटी के लिए तैयार रहती है। तो जैसे रेबल्स हैं, इंडिपेंडेंट्स हैं, उनसे भी संपर्क साधा गया है, उनसे भी बातचीत की गई है और अगर एमएलएस को कहीं लेके जाना है तो वो भी उस पर भी विचार, सोच विचार और उसकी भी पूरी तरह से तैयारी रहेगी। तो जो जो भाजपा के जो अहम जो लोग थे जिन्होंने इस कैंपेन को पूरी तरह से मैनेज किया है, सीपी जोशी, नारायण पंचारिया, गजेंद्र सिंह शेखावत, चंद्रशेखर जी, उनकी एक अहम मीटिंग हो रही है यहाँ पर। उसके अलावा क्या व्यवस्था रहेगी, क्योंकि बताया जा रहा है कि कल जब चुनाव परिणाम आ जाएंगे उसके बाद में हो सकता है कि जो उनकी पार्टी की आला कमान के जो लीडर्स हैं वो परसों के दिन जयपुर भी आ सकते हैं। तो किस तरह से सारी व्यवस्था रहेगी, इस सब की तैयारी है। वैसे ज़्यादातर जो एग्जिट पोल्स हैं उन्होंने प्रिडिक्ट किया है कि बीजेपी को एज है, लेकिन दो एग्जिट जो पोल्स हैं उन्होंने प्रेडिक्ट किया है कि बहुत ही क्लिफ हैंगर रहेगा और ऐसी स्थिति में किन लोगों से संपर्क साधना ज़रूरी है, उन सब की चर्चाएं हो रही है। वैसे भी पिछले एक हफ्ते में काफ़ी इंडिपेंडेंट्स और रेबल से संपर्क साधा गया है, उनको भी बताया गया है कि जो हुआ सो हुआ या जो भी मजबूरियां रही, लेकिन आपकी घर वापसी हमेशा आपके लिए ये रास्ता खुला रहेगा। तो इस तरह से जो राजनीतिक चर्चाएं हैं वो यहाँ पर हो रही हैं। बताया जा रहा है कि इसके बाद में गजेंद्र सिंह शेखावत जो हैं वो वापस जोधपुर जा सकते हैं और कल जोधपुर सुबह सुबह जोधपुर रहेंगे और फिर दोपहर तक जयपुर आएंगे।